हेलो माई फ्रेंड नमस्ते और प्यारबरा सलाम आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में एल्बो सेंटर निकालने के लिए फर्मूला तो आप यहां पे देख रहे हैं मैं अपने एक ब्लॉग पोस्ट पर पाइप फीटर फैपरिकेटर गाइड करके यह मैं एक पर्मूला डाल दिया हूँ एल्बो सेंटर के लिए यह रहा है कि अवाये देखें वेतर फर्मूला 10 से लेकरा के स्कांड जे नुएシद मद्धीं है उसका घल यह इसका हम लाइम कैसे निकालते हैं यह इसका फर्मूला है सब्रेइपरिक लिए चै्ट कर लेंगे तो 10 into 1 जितना 10 आएगा उसमें हम गुना कर देंगे 10 into 1 into 25.4 नहीं कि एक इंच के बराबर हम इसमें बराबर लेंगे तो एंसर आ जाएगा आपको कि हाँ पर कितना आपको एक इंच के आपको लेंगे तो उसमें गुना करेंगे वन पॉइंट फाइगा तो उसमें आपको लोंग रेडियस का फर्मूला निकल जाएगा जैसे यहां पर मैं दिखा दिया हूं जैसे माली यह 90 डिग्री का हमको एल्बोस एंटर निकानने के लिए फर्मूला बनाना है तो उसको हो गया है तो 45 डिग्री का मान जो होता है वन होता है तो यहां पर देखिए वन है तो वन इंटू 1.5 इंटू 25.4 बराबर 38.1 यानि कि जो वन आया उसको हम 1.5 से गुना करेंगे और जो एंसर आएगा उसमें फिल 25.4 से गुना कर देंगे तो बराबर 38.1 जो यह 38.1 आया है हम इसको इंच में गुना करेंगे तो एल्बो सेंटर निकल जाता है तो उसी तरीका से मैं यहां पर पूरा यह फर्मूला बना करके आपको दे दिया हूं आप इसका स्क्रीन सोट लेकर रख सकते हैं आपको यह बहुत काम आएगा 90 डिग्री से लेकर के 10 डिग्री तक का है यहां पर देख सकते हैं यह सोट रेडियस के लिए है यह वाला और यह पूरा लॉंग रेडियस के लिए है जैसे आप देख सकते हैं यह 90 डिग्री का अगर एल्बो सेंटर निकालना हो लॉंग रेडियस का तो 38.1 होता है और अगर 45 डिग्री का अगर आप निकालना चाहत आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो डारेक्ट इस वेबसाइट पर आ जाएंगे आप यहाँ पर आ करके आप देख सकते हैं इसमें यह नाम लिखा हुआ रहेगा फैब्रिकेटर ब्लोग पोस्ट डॉट कम यह नाम से वहाँ पर आपको मिलेगा यह वीडियो कैसा लगा इस तर पर आपका से एक रेड बटन हो का नीचे सब्सक्राइब का उसे भी आप सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आगे आने वाला वीडियो आपको मिल जाए